नमस्कार, मैं हूं अविनाश और आप देख रहे हैं Paryavaran Post. अवैध खनन पूरे देश में होता है और पूरे देश में इससे जुड़े माफिया भी पाए जाते हैं। इनके हौसले कितने बुलंद होते हैं, इससे जुड़ी खबरें आपने देखी होंगी, सुनी होंगी। लेकिन ताज़ा मामला जो हम आपके लिए खबर लेके आए हैं वो है राजस्थान के जयपुर ज़िले के, जो राजधानी है जयपुर, उससे एक खितौली करके एक ग्राम पंचायत है। यहाँ पर ग्रामीणों ने अब अवैध खनन के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। दरअसल हुआ क्या कि कुछ दिन पहले ग्रामीणों ने एकत्रित होकर अवैध खनन के खिलाफ जो कब्जा करके ज़मीन कब्जा करके उस पर अवैध खनन किया जा रहा था, इसके खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई और तहसीलदार से मिलकर इस अवैध खनन को रुकवाने का काम किया, यानी कि जो कब्जा था उसे छुड़वा लिया। लेकिन इसके बाद क्या हुआ कि अगले दिन आ, इस जो मुहिम थी, ये जो अभियान चलाया गया था खनन खनन माफिया को रोकने का, इस मुहिम में जो दो लोग शामिल थे, सुंदरलाल शर्मा और राकेश शर्मा, इन दोनों के घर पर रात में पेट्रोल बम से हमला करवा दिया गया। पेट्रोल बम से हमला करने का ये पूरा वीडियो सामने आ चुका है, सी सी टी वी फुटेज है वो हमारे पास भी है, आप वीडियो में देख सकते हैं। लेकिन बात यहीं पे ख़त्म नहीं हुई। ग्रामीणों को पूरी तरह से शक है कि ये जो हमला हुआ उनके घर पर, ये अवैध खनन माफिया ने ही करवाया है और इसलिए करवाया क्योंकि इन्होंने अवैध खनन को रुकवाने की कोशिश की थी। इसके इस, इस इसका बदला लेते हुए उनके घर पर ये हमला करवाया गया। लेकिन अच्छी बात ये रही, या कह सकते हैं कि अच्छी बात ये थी इस खबर की है कि ग्रामीणों ने इसके बाद चुप्पी नहीं साधी। उन्होंने अपनी आवाज़ को और मुखर करने की कोशिश की। उन्होंने अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया और इसमें ग्रामीणों का अच्छा सहयोग भी है। वहाँ पे बड़ी संख्या में लोग धरने पर भी बैठे हैं और कई लोगों का समर्थन भी मिल रहा है। जैसे कई गुरु लोग पहुंच रहे हैं, कई गुरु वहां पे पहुंचे हैं, धर्मगुरु पहुंचे हैं, साथ में जनप्रतिनिधि भी वहां पे शामिल हो रहे हैं और उनका हौसला बढ़ा रहे हैं। वहीं ग्रामीणों का कहना यह है कि ये जो अवैध खनन है, इसको रोकने के लिए जो खनन विभाग है वो गंभीर नहीं है, इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की, की जाती, या यहाँ पर जो इस्तेमाल किए जाते हैं परिवहन उन पर कोई कार्रवाई नहीं होती। तो इसी के लिए वो और निराश हैं और गुस्से में हैं। उनका कहना है कि जब तक अवैध खनन यहाँ से रुक नहीं जाता पूरी तरह से, तब तक ये अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन जारी रहेगा।
क्रेशर हटाओ छितौली बचाओ, ये हमारा मुख्य संकल्प है। और जब तक यहाँ से एक क्रेशर नहीं हट जाते तब तक हम जितने भी ग्रामीण हैं सब धरने पे बैठे हुए हैं। आज धरने का चौथा दिन है और चाहे हमें कितने भी दिन यहाँ पे बैठा रहना पड़े, जब तक ये क्रेशर नहीं हटेंगे तब तक हम किसी भी सूरत में ये पूरी पब्लिक यहाँ से नहीं हटेगी, चाहे हमारे को किसी भी हद से गुजरना पड़े।
और दूसरी चीज़ ये है कि इनका धरना प्रदर्शन इसलिए भी है कि एक खनन माफिया के खिलाफ आवाज़ उठाने पर उनके घर पर पेट्रोल बम से हमला कर दिया जाता है। जिस तरह अपराधियों के यानी कह लें माफियाओं के हौसले बुलंद हैं, वो तो दहशत फैलाने वाला है। दहशत फैला दहशत फैलाकर वो लोग ये रोकने की कोशिश करते हैं कि उनके खिलाफ कोई आवाज़ ना उठाए, लेकिन खितौली के लोगों ने ये साबित कर दिया कि आवाज़ दबेगी नहीं, उठेगी। आपको बताऊं कि अवैध खनन से हमारे देश की जो राजस्व है, हमारी सरकार का राजस्व है, उसे बड़ा नुकसान पहुंचता है। ग्रामीण आसपास रहने वाले लोगों के लिए खतरा पैदा होता है। अगर आपने उसे सरकारी जो कहते हैं नियमों के अनुसार अगर उस खनन को शुरू नहीं किया है, उसे अवैध ही इसीलिए कहा जाता है क्योंकि उसे परमिशन नहीं मिली होती है। तो अगर बिना परमिशन के कोई खनन होता तो उससे कहीं ना कहीं खतरा ज़रूर होता है। लेकिन जो सबसे बड़ा खतरा होता है वो होता है हमारे पर्यावरण के लिए। तो पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई तो करनी चाहिए, अवैध खनन के माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई तो होनी चाहिए, लेकिन कार्रवाई उस पर जल्दी होनी चाहिए जो उनके खिलाफ आवाज़ उठाने वालों पर हमला करे, बम फेंकवाए। आप देख रहे हैं Paryavaran Post, मैं हूं अविनाश।
Subscribe करें Paryavaran Post.